बच्चों, कैसे हैं आप सब? शुरू करते हैं आज के चैप्टर। चैप्टर का नाम है मानव स्वास्थ्य एवं रोग। आज है लेक्चर नंबर फाइव। शुरू करते हैं चैप्टर। दिया हुआ है आज आपके चैप्टर में कुछ जीवाणु जनित सॉरी protozoa जनित रोगों के बारे में। किसके बारे में? protozoa जनित रोगों के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। अच्छा, protozoa आखिर होते क्या हैं? जैसे कि हम लोग पढ़ चुके हैं कि अमीबा जो है वो क्या है, एक protozoa जीव का, protozoa संघ का एक जीव है, ठीक है ना। और ये protozoa जो होते हैं वो क्या करते हैं, विभिन्न प्रकार के रोग जो हैं वो पैदा करते हैं। जैसे कि सामने दिया हुआ है क्या कि protozoa के द्वारा हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के रोग पाए जाते हैं। ऐसे रोग जो protozoa के माध्यम से होते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, protozoa जनित बीमारी या रोग कहते हैं, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। सबसे पहले किसके बारे में पढ़ेंगे, maleriya के बारे में पढ़ेंगे। बहुत सारा कंटेंट सामने लिखा हुआ है, अगर समझ में नहीं आ रहा तो कोई दिक्कत की बात नहीं, जैसा मैं बताऊंगा सिर्फ उसी के अकॉर्डिंग ही पढ़ना है। तो क्या बताया जा रहा है कि एक protozoa जनित रोग जो कि किसके कारण होता है, प्लाज्मोडियम नामक परजीवी के कारण होता है। यह इसकी बीमारी की खोज जो है वो कब करी गई थी, उन्नीस सौ अट्ठानवे में रोनाल्ड रॉस नामक वैज्ञानिक ने करी थी इसकी बीमारी की खोज। और बताया जाता है कि प्लाज्मोडियम जो है वो कई प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं, तो लगभग चार प्रकार के होते हैं प्लाज्मोडियम। एक होता है प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, फिर प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, फिर प्लाज्मोडियम ओवेल और उसके बाद प्लाज्मोडियम मलेरी, ठीक है। तो ये चार प्रकार के हमारे प्लाज्मोडियम होते हैं। अक्सर करते क्या है ये प्लाज्मोडियम, ये मादा में एनाफिलीज मच्छर के माध्यम से यानी उसके वाहक के माध्यम से जो है वो शरीर के अंदर संक्रमित करते हैं। शरीर के अंदर संक्रमित कैसे करते हैं, जब वह किसी व्यक्ति को काटते हैं, वह मच्छर जो है जब किसी व्यक्ति को काटते हैं तो उनमें एक अजीब तरह की प्रक्रिया होती है। वह प्रक्रिया यानी उन लार के माध्यम से जो है वो अपने छोटे छोटे से जो स्पोरोजॉइट्स होते हैं, जो बीजाणु जो छोटे छोटे से होते हैं, वो उनको अपनी बॉडी में यानी उस बंदे के यानी उस ह्यूमन की बॉडी के अंदर उसको ट्रांसप्लांट करा देते हैं। और जैसे ही वह बीजाणु जो होते हैं वो जैसे ही ह्यूमन बॉडी के अंदर पहुंचते हैं वह रुधिर के माध्यम से पहुंच करके लीवर में पहुंच जाते हैं। और जैसे ही वह लीवर के अंदर पहुंचते हैं तो वह अपने आप को फिर गुणन करना शुरू कर देते हैं। और इस प्रक्रिया के माध्यम से जैसे जैसे क्या होता है कि सारी चीज़ें जो होती हैं वो बढ़ती जाती हैं, यानी वो जीवाणु जो होते हैं वो अपनी जनसंख्या को बढ़ाते रहते हैं और उसके बाद व्यक्ति जो होता है वो बहुत अधिक बीमार हो जाता है, उसको अधिक बुखार उखार हो जाता है, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो प्लाज्मोडियम के प्रकार मैंने बता दिया, तो कौन कौन से होते हैं सामने लिखे हुए हैं आपके, पाउस करके उसको आराम से लिख लीजिए, कोई इशू नहीं है। फिर हमने बताया क्या प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम क्या होता है। प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, तो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम एक ऐसे प्रकार का क्या नाम है जो है वो आपका protozoa है, जो कि क्या बताते हैं कि इसकी मृत्यु दर सबसे अधिक है। हाँ, समझ में आ रही बात। इसकी मृत्यु दर क्या है, सबसे अधिक है। और सबसे ज़्यादा गंभीर बीमारी करने वाला जो क्या नाम है प्लाज्मोडियम है वो कौन सा है भाई, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे जानते हैं प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के बारे में। तो क्या होता है प्लाज्मोडियम वाइवेक्स, जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा कि प्लाज्मोडियम वाइवेक्स जो होता है वो क्या करता है, बार बार किसी भी प्रकार के अगर क्या नाम है किसी को बीमारी हो रखी है maleriya में, तो बार बार अगर इन्फेक्शन हो रखा है तो वो किसका होगा, प्लाज्मोडियम वाइवेक्स का होगा, ठीक है। अच्छा, ये प्लाज्मोडियम वाली जो बीमारी यानी ये maleriya वाली जो बीमारी है इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, इसकी उद्गम कहाँ से हुआ, तो बताया जाता है कि अफ्रीका से इसका उद्गम हो गया। अच्छा, जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं कि मैक्सिमम जितनी भी बीमारियां होती हैं वो उनका उद्गम कहाँ से होता है, अफ्रीका से होता है। तो क्या सारी बीमारियां क्या अफ्रीका से ही पैदा होती हैं? ऐसा नहीं है कि अफ्रीका में सारी बीमारियां पैदा होती हैं। मसला क्या है ना कि जितने भी क्या नाम है बीमारियां हैं वहाँ पर उनका संपूर्ण इलाज नहीं हो पाता, जिसके कारण वो बीमारियां जो हैं वो दूसरे देशों में भी स्प्रेड होती हैं। जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि हम लोग जैसे मान लेते हैं अफ्रीका वगैरह घूमने गए, जैसे वहाँ पे हम लोग घूमने गए, घूम करके वापस आए तो maleriya का लॉलीपॉप लेकर के आ गए, यहाँ पर सबको बांट दिया, ठीक है ना। तो इसी तरह से जो है वो बीमारियाँ फैलती हैं। अफ्रीका में इस वजह से क्या नाम है अधिक फैलती है क्योंकि पहली बात तो वहाँ पर गरीबी है, ठीक है, पॉवर्टी है, इस वजह से वहाँ पर लोग जो होते हैं उसका इलाज नहीं कर पाते। दूसरी चीज़ कि वहाँ पर डॉक्टरों की संख्या भी काफ़ी कम है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो हम क्या पढ़ रहे थे प्लाज्मोडियम वाइवेक्स के बारे में। तो हमने क्या बताया था कि प्लाज्मोडियम वाइवेक्स जो है जितना फैल्सीपेरम घातक घातक होता है, खतरनाक होता है, उतना ही वाइवेक्स खतरनाक नहीं होता है, ठीक है। और बताया क्या कि ये जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है इससे व्यक्ति की मृत्यु तो होती है लेकिन उतनी संख्या मृत्यु के कारण नहीं बनती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगले के बारे में जानते हैं। दिया हुआ है प्लाज्मोडियम ओवेल। तो क्या होता है भाई प्लाज्मोडियम ओवेल? तो बताते हैं ये प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम और प्लाज्मोडियम वाइवेक्स से, से जो है वो काफ़ी नज़दीकी बीमारी होती है। बताते हैं कि अगर वायरल फीवर टाइप में होता है, मतलब ज़्यादा खतरनाक नहीं है, बहुत सारा नॉर्मल है। अगर मान लेते हैं किसी व्यक्ति को प्लाज्मोडियम ओवेल वगैरह इन्फेक्ट कर देता है तो लगभग उसको दो तीन दिन के अंदर उसको आराम मिल जाता है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। आगे पढ़ते हैं किसके बारे में जानते हैं, प्लाज्मोडियम मलेरिया के बारे में। तो क्या होता है प्लाज्मोडियम मलेरिया? तो जैसे कि हम लोगों को दिखाई पड़ रहा है सामने कि प्लाज्मोडियम मलेरिया जो है ना वो बाकी जितने भी प्लाज्मोडियम है उन सबसे काफ़ी नॉमिनल है। ये संक्रमण फैलाता है, ये उसी तरह संक्रमण फैलाता है जिस तरह से maleriya का संक्रमण होता है, ठीक है। आगे जानते हैं क्या कि मादा एनाफिलीज अगर मच्छर अगर काट लेती है तो इसके कारण जो है वो कौन-कौन से लक्षण बनते हैं, यानी maleriya जो होगा उसके लक्षण कौन-कौन से हैं। तो जैसे कि सामने दिया हुआ है आपके, क्या लिखा हुआ है कि बुखार का आना, सरदर्द का होना, उल्टी होना, ठीक है, और ठंड वगैरह लगना, चक्कर हो जाना, थकान आना, ये सारी चीज़ें जो हैं वो क्या है, मादा एनाफिलीज के मच्छर के काटने के बाद में जो लक्षण दिखाई पड़ते हैं वह लक्षण हैं। और कौन से वाले लक्षण हैं, जब ये आपको maleriya हो रखा है उसके लक्षण हैं। तो आगे जानते हैं maleriya के कितने लक्षण बनते हैं। तो लगभग आठ या नौ लक्षण जो हैं वो बनते हैं, जैसे उल्टी होना, बेचैनी होना, कमजोरी होना, मांसपेशियों में दर्द, पसीना आना, बदन दर्द, सर दर्द, कपकपी या तेज़ बुखार जो है वो सारे इसके लक्षण हैं। बताया जाता है कि अगर मादा एनाफिलीज जो है वो अगर किसी व्यक्ति को काटती है तो उसको प्लाज्मोडियम से संक्रमित कर देती है, और यह प्लाज्मोडियम का संक्रमण जो होता है वो आरबीसी के माध्यम से हमारे शरीर के अंदर पहुंच जाता है, और शरीर के अंदर कहाँ पे पहुंचता है तो हमारे शरीर के यकृत वाले हिस्से में पहुंच जाता है, और वहां जाकर के इसको क्या करता है भाई, गुणन करने का काम करता है और अपनी जनसंख्या को बढ़ाता है। बात समझ आ रही है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे दिया हुआ है क्या कि प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र किस प्रकार है। जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि प्लाज्मोडियम का जीवन चक्र जो होता है वो दो भागों में बटा होता है। एक तो प्लाज्मोडियम जो आपका मादा एनाफिलीज जो है ना उसके अंदर अपने जीवन चक्र को चलाता है, और उसके बाद जैसे ही क्या नाम है ये चीज़ें जो होती हैं जब निकल करके, यानी उसके क्या बोलते हैं एनाफिलीज के लार के माध्यम से निकल करके किसी मनुष्य के अंदर पहुंचती हैं तो उसके अंदर वापस एक और जीवन चक्र चलता है। यानी कहने का मतलब क्या है कि दो प्रकार से जीवन चक्र चलता है। कितने प्रकार से? दो प्रकार से जीवन चक्र चलता है। बात समझ में आई? आगे देखते हैं, आगे दिया हुआ ये देखिए, सबसे पहले दिया हुआ था कि जैसे भी हमने बताया कि किस प्रकार से होता है। तो एक तो ये हो गया अपना ये वाला सेक्शन, यानी बीजाणु, ये क्या बोलते हैं मच्छर वाला, मच्छर के अंदर लैंगिक चक्र हुआ और लैंगिक चक्र के पश्चात ये क्या नाम है बीजाणु वाला हुआ सेक्शन। और दूसरा बाद में जब हम लोग देखते हैं तो ये वाला भाग जो कि मनुष्य के अंदर हो रहा है। क्या हुआ, जैसे इसके बीजाणु जो होते हैं वो हमारे यकृत के अंदर पहुंचते हैं, यकृत के अंदर पहुंचने के बाद में ये आरबीसी को इन्फेक्ट करते हैं, फिर उसके बाद में ये कई सारा गुणन करते हैं, गुणन करने के पश्चात वापस से ये क्या हो जाते हैं, ये बड़े बड़े स्पोरोजोइट्स जो होते हैं ये बन जाते हैं। बात समझ में आए? और इससे व्यक्ति जो होता है वो बीमार हो जाता है। ये हिंदी में दिया हुआ, पीछे वाला इंग्लिश में था शायद।
ठीक है, नहीं नहीं दोनों हिंदी में कोई इशू नहीं है, ठीक है, दोनों हिंदी में जो फिगर आपको आसान लगे उस फिगर को बना लीजिए, ठीक है। मैक्सिमम इस फिगर को ही क्या नाम है जो होता है वो आपकी एनसीईआरटी जो है, एनसीईआरटी में भी आपका यही फिगर दिया है फिलहाल, तो आप अगर कोशिश करें तो ये वाला फिगर बनाने का प्रयास करें, ठीक है। चलिए सही है, आगे बढ़ते हैं। आगे दिया हुआ क्या, Maleriya से बचाए, बचाव के लिए क्या उपाय कर रहे हैं। तो आसपास वही गंदगी वगैरह नहीं रखनी है, घर के आसपास किसी तरह का पानी वगैरह नहीं रखना है, साफ़ सफाई रखनी है, चाहे नाली हो चाहे अगर आसपास में सड़क के गड्ढे वड्ढे हैं तो उन सबको क्या करना है, साफ़ सफाई करनी है, ठीक है। और साथ ही साथ क्या करना है, घर के आसपास में कीटनाशक का प्रयोग करना है, ठीक है। तो उपचार से बेहतर जो होता है वो बचाव होता है। जैसे कि हम सभी लोगों को मालूम है कि Maleriya सिर्फ ना ही सिर्फ Maleriya बल्कि डेंगू चिकनगुनिया भी जो है वो भी क्या नाम है मच्छरों के माध्यम से फैलता है। करना क्या है, सीधा सीधा प्रयोग यही करना है कि सोते समय अपने को क्या करना है भाई, मच्छरदानी से अपने आप को कवर करना है, साथ ही साथ अपने आप को जो है वो पूरी आस्तीन कपड़े पहनने हैं और क्या करना है, घर के आसपास में पानी को इकट्ठा नहीं होने देना। अगर कबाड़ वबाड़ पड़ा हुआ है भैया तो उसको बेच वेच दो, ठीक है, नहीं बेचते तो भैया बता दो, प्लास्टिक व्लास्टिक बोल देंगे किसी को आकर के ले लेगा तुम्हारे घर से, ठीक। आगे बढ़ते हैं, क्या बता रहे हैं कि Maleriya का उपचार, Maleriya का उपचार क्या होता है। तो जैसे कि सभी लोगों को मालूम है कि अगर Maleriya हो रखा है तो हमने क्या करना है भैया, क्लोरोक्विन नाम की दवाई खानी है, या तो फिर हमने क्या करना है, पेनिसिलिन वगैरह ले लेना है, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या इस्तेमाल करना है भैया, पेट दर्द उल्टी वगैरह अगर हो रखी हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास में जाओ, झोला छाप वगैरह के चक्कर में ना पड़ना, मेरी बात मानो, बात समझ में आई। और दूसरी चीज़ की क्या करेंगे, सबसे पहले ब्लड टेस्ट करवाएंगे। क्या करेंगे, ब्लड टेस्ट करवाएंगे। अगर ब्लड टेस्ट नहीं करवाया तो दिक्कत हो जाएगी बेटा, ठीक है ना। तो आगे क्या दिया हुआ है, आगे दिया हुआ है कि Maleriya का उपचार जो है जब तक कंप्लीट ना हो जाए तब तक उसको छोड़ना नहीं है। बात समझ में आई? अगर छोड़ दिया तो फिर दिक्कत हो जाएगी। बात समझ में आई? वीडियो कैसे लगे ये बताना है, वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करना है और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करना है। Thank you.